हेलो दोस्तों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं क्लास ट्वेल्थ एनआईओएस बोर्ड का जो है चैप्टर नंबर थर्टी। ये थर्टी चैप्टर जो है सोशोलॉजी का है, जिसमें आज हम करेंगे अनुसूचित जातियों एवं अनुसूचित जनजातियों की समस्याएं। ये चैप्टर कई मायने में कई क्लास के बच्चे के लिए इंपॉर्टेंट है, चाहे वो सीबीएसई में पढ़ते हों, जिनका एनसीईआरटी बुक हो, यूपी बोर्ड के बच्चे हो या बिहार बोर्ड के बच्चे हों, अगर उन्होंने सोशोलॉजी ले रखा है, अगर उनके सिलेबस में अनुसूचित जनजाति एवं अनुसूचित जनजाति की समस्या है, तो ये चैप्टर उनके लिए अत्यंत महत्वपूर्ण साबित होगा। आज जो हम करेंगे अनुसूचित जनजातियों के जो है समस्याओं के विषय में अवगत होंगे और उनको जानेंगे कि उनका जीवन में कौन-कौन सी समस्याएं हैं जो इंसानों के द्वारा क्रिएट की गई है। लेकिन आपको पता है, चैप्टर स्टार्ट करने से पहले एक बात जो मैं सदैव कहता हूँ, जिसको आपको सोचना भी चाहिए और समझना भी चाहिए और अमल भी करना चाहिए, वो ये है कि जब भी वीडियो देखिए पूरा देखिए, क्योंकि अधूरा जानकारी सदैव खतरनाक होता है। साथ में एक इंपॉर्टेंट बात ये भी रहता है, अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि दोस्तों लाइक कीजिएगा तो बनाने वाले का मनोबल बढ़ता है, सब्सक्राइब कीजिएगा तो इससे ये होता है कि जब भी मैं कोई वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको समय रहते मिल जाएगा। और देखिए शेयर का मतलब ये होता है कि आपके थ्रू ना जाने किन बच्चों को हेल्प मिल जाए, ये आप भी नहीं जानोगे, इसलिए जो है आप शेयर जरूर करो, ठीक है, व्हाट्सएप स्टेटस पे भी लगाओ। दोस्तों Tripan study centre जो है कई मायने में बहुत से बच्चों के लिए हेल्पफुल है, चाहे वो एट्थ क्लास हो, नाइन्थ टेंथ इलेवन ट्वेल्थ हो, चाहे वो एन आई ओ एस बोर्ड के बच्चे हों, ठीक है, चाहे बी ए एम ए के बच्चे हो, सभी क्लासों के लिए कुछ ना कुछ जो है Tripan study centre में उपलब्ध है। तो इसलिए आपके लिए ज़रूरी है कि आप सब्सक्राइब करके इसको चैनल को जो है सेव कर लो, नहीं तो बाद में अगर रिसर्च करोगे तो शायद आपको ये चैनल प्राप्त ना हो। तो इसलिए सोचना नहीं, विचार नहीं करना है, सब्सक्राइब करके जो है अपने पास सेव करना है। दोस्तों ये तो बात था आपके लिए, लेकिन आप देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है। आज जो हमारा चैप्टर है जिसमें हम अनुसूचित जातियों की समस्या के विषय में चर्चा करने जा रहे हैं, तो उसमें सबसे पहला टॉपिक तो हमारा यही रहेगा कि अनुसूचित जातियों की समस्याएं। क्या आप जानते हैं कि अनुसूचित जातियां कौन सी हैं? आखिर अनुसूचित जातियां वे हैं जो परंपरागत जाति व्यवस्था में सबसे नीचे शोषण करते हैं, यानी सबसे नीचे इनका जीवन यापन होता है। कहते हैं परंपरा से ये जातियां गंदे धंधे कर, भी करते हैं, यानी इनका गंदे धंधे से इसका आशय ये नहीं कि गलत काम करते हैं, इससे आशय ये होता है कि जीव जंतुओं को जो है मार के खाते हैं, इवन कि वो पक्षियों को भी मार के खाते हैं। तो उस तरह से जो है अपना जीवन यापन करते हैं, इसलिए उनके जो है अपवित्र एवं प्रदूषित भी कहते हैं। कई लोग तो उनको पवि-, अपवित्र और प्रदूषित भी कहते हैं। देखिए, यहाँ पर अगर ये शब्द इनके लिए कहा जाए तो लगता है बहुत ही अजीब लग रहा है, लेकिन वही चाइना के लिए कहा जाए तो क्या वो सभ्य समाज हो के क्या वो जीव जंतुओं को नहीं खाते हैं, कीड़े मकोड़ों को नहीं खाते हैं? तो क्या उनको हम क्या कह सकते हैं, अपवित्र या दूषित कह सकते हैं? नहीं ना। लेकिन कहते हैं वो जनजाति जो है जंगलों में रहते हैं और जंगलों ही उनका जीवन होता है और जंगलों से ही उनका हर चीज़ जो है आवश्यकताएँ पूरी होती है। तो यहाँ पर जो है बहुत से जो शास्त्रियों ने ये शब्द जो यूज़ किया था धंधे, और इसका जो है पवित्र और दूषित कहा था, इन्हीं कारणों से कहा था। धंधों के साथ में गंदगी की जो धारणा जोड़ी जाती है वही इस लोगों के जो है पवित्र बना देता है। अनुसूचित जाति के साथ ये सब नाम जोड़े जाते हैं, जैसे क्षुद्र, दास, चंडाल, मलेच्छ, अदृश्य और हरिजन। यानी ये सारे जो है अनुसूचित जनजातियों के लिए ही शब्द का उपयोग किया जाता है। स्वतंत्र भारत सरकार ने अर्थात राष्ट्रपति ने जो है अक्टूबर 1950 में कई अनुसूचित जातियों की भारत संविधान के अध्याय आठ के अनुच्छेद 341 और 342 के अनुसार सम्मिलित किया था और इन अनुच्छेद के अनुसार इस समूहों के साथ विकास का एक कल्याण के लाभ दिए जाते हैं। हमारे देश में 700 से अधिक जो है अनुसूचित जातियां हैं। इसमें चमार, दुसाध, डोम, फारसी, मेहतर, महार, बलाई आदि द्रविड़ जैसे कुछ प्रभावी अनुसूचित जातियां भी हैं। अनुसूचित जाति अब अपनी पहचान दलित नाम से भी जानी जा रही है। आज दलितों के उच्च पद दिए जा रहे हैं और वो कुछ राज्यों में तो है मुख्यमंत्री जैसे बिहार, उत्तर प्रदेश में और भारत के राष्ट्रपति पद तक भी आसीन हो चुके हैं। देश की कुल आबादी का जो है पंद्रह प्रतिशत अनुसूचित जातियों का ही है। अनुसूचित जाति पंजाब, हिमाचल प्रदेश, हरियाणा, उत्तर प्रदेश, पश्चिम बंगाल, बिहार आदि में अधिक पाए जाते हैं। कहते हैं यहाँ अगर देखा जाए तो पंजाब में जो है तीस के आसपास जो है जनजाति पाई जाती है और हिमाचल में बाईस प्रतिशत पाई जाती है। अनुसूचित जातियों के कहते हैं भारत के मैद, जो मैदानों में इक्यावन लोग, इक्यावन परसेंट लोग जो है अनुसूचित जातियों के ही हैं। पहाड़ी इलाकों जो कि हिमाचल प्रदेश उत्तर पूर्वी राज्यों का है, कर्नाटक और महाराष्ट्र का है, इसमें अनुसूचित जाति के लोग कम पाए जाते हैं। अनुसूचित जातियों की जो है शिक्षण संस्था संसद राज्य की विधानसभा में संरक्षण प्राप्त है। आपको पता ही है कि जो हर इन जाति होती है, अनुसूचित जनजाति होती है, उनके संरक्षण के लिए सरकार सदैव ही कार्यरत होती है। आपने देखा भी होगा कि उच्च उच्च पद जो है आज इन्हीं जनजातियों को प्राप्त होती है। कहते हैं अगर हम देखें अगर अपना इतिहास पलट के तो आपको शायद ये पता होगा कि यहाँ पर राष्ट्रपति भी जो है अनुसूचित जनजातियों में से ही बनाई गए हैं और इवन कि बहुत से जो है बड़े बड़े मिनिस्टर होते हैं वो भी अनुसूचित जनजातियों में से ही बनाए जा रहे हैं। तो आज जो है इनका बोलबाला सबसे अधिक है और इनको जो है संरक्षण भी प्राप्त है। हम अनुसूचित जातियों की समस्याओं को जो है तीन भागों से समझ सकते हैं। तो देखते हैं पहला भाग क्या बताती है अनुसूचित जनजातियों की समस्याओं के लिए। हमारा उनका जो पहला समस्या है वो है अदृश्यता या प्रदूषण की समस्या है। कहते हैं अनुसूचित जातियों को ऐसा काम करना पड़ता है जो गंदा और अपवित्र था। उन्हें।
परवाना और मरे हुए जानवरों को उठाना पड़ता था, पेशाब घर धोने पड़ते थे, हर ढेर सारी गंदगी सलेटे हुए जो है कपड़ों को धोना पड़ता था। शमशान घर भी उन्हें कुछ प्रदूषित कार्यों को भी करने पड़ते थे। इन कार्यों को अपवित्र समझा जाता था, इसलिए इन कार्यों को जो संपादन के साथ ही धंधे भी अपवित्र हो जाते हैं। अदृश्यता के परंपरागत कार्यों को जो है अनुसूचित जाति करती थी, इसलिए उनमें जो है निम्नलिखित जो निर्देश योग्यताएँ होती थी। यानी देखा जाए तो ये बात साफ शब्दों में यहाँ बताया गया है कि उनको इसलिए अपवित्र किया जाता था, अपवित्र माना जाता था, क्योंकि वह जानवरों के लाशों को उठाया करते थे, पेशाब घरों को साफ सुथरा करते थे, लैट्रिन को साफ किया करते थे, गंदगी जो है साफ किया करते थे, कपड़े धोना साफ करते थे। लेकिन कई मानने में ये साफ सुथरा करना किसी भी समाज को स्वच्छ बनाने के समान था, फिर भी इनको जो है कहते थे इनको अपवित्र ही माना गया। तो चलिए कहते हैं ना, ये सेवा पानी सेवा था और सेवा के लिए अपवित्र कहना भी गलत होगा, क्योंकि आज के समय में देखा जाए तो हर घर में हर एक जो स्त्रियाँ होती है अपने सारे कार्य करती है, तो क्या हम उसको अपवित्र कहते हैं? ये संभव नहीं है। कहते हैं धारणाएं बदली है समय के साथ और ये बदलना भी बहुत ज़रूरी है। इसलिए सरकार ने इनको कई तरह के संरक्षण जो है दिया है और इस संरक्षण के कारण आज जो है ये बड़े-बड़े पद पे जो है आसमान है और इन्होंने जो है सारे कार्य को अपने हाथ में सुचारू रूप से करने के लिए भी ये योग्य हो चुके हैं। इसके अंतर्गत सबसे पहले पॉइंट आता है सामाजिक संपर्क का अभाव। कहते हैं अनुसूचित जातियों के लोग गाँव की सभाओं और पूजा पाठ में भाग नहीं लेते थे, वह पृथक झोपड़ियों में रहते थे और उनके बच्चे स्कूल में नहीं जाते थे और ऊंची जातियों के बच्चे के साथ में नहीं खेलते थे। उन्हें विगत में अपने हाथ से ढोल बजाता हुआ गाँव की गलियों से गुजरना पड़ता था, जिससे लोग को पता लग सके कि अदृश्य लोग आ रहे हैं। यानी देखा जाए तो उनको समाज में बहुत ही कुदृष्टि से देखा जाता था, क्योंकि उनको उसी स्कूल में जहाँ पर उच्च वर्ग के बच्चे पढ़ते थे, स्कूल में पढ़ने की इजाज़त भी नहीं होता था। इवन कि जब भी वो गाँव से निकलते थे ढोल बजाते हुए निकलते थे। इससे ये होता था कि उन सभी लोगों को जो उच्च वर्ग के लोग होते थे उनको ये पता लग जाता था कि ये अदृश्य जो लोग हैं, जो अपवित्र हैं, इस रास्ते से गुजर रहे हैं, सारे के सारे घर में जो है चले जाते थे। तो ये बहुत बड़ी विडम्बना थी उस काल की, उस समय अवधि की, जिस समय इस तरह के जो है उनके साथ दुर्भाग्यपूर्ण व्यवहार किया जाता था। कहते हैं सार्वजनिक कुआँ और तालाबों का उपयोग पर प्रतिबंध। कहते हैं अनुसूचित जातियों के लोग सार्वजनिक कुआँ और तालाबों से पानी नहीं ले सकते थे और इस अछूते के अपने ही कुएँ और तालाब होते थे। यहाँ पर बहुत बड़ी विडम्बना थी कि वह जो है सार्वजनिक कुआँ का कभी प्रयोग नहीं करते थे और ताला तालाबों का भी उपयोग करना उनके लिए वर्जित माना जाता था। उनका जो जीवन थी बहुत ही दयनीय थी। इसलिए जब भारत आज़ाद हुआ था तो इसमें जो है महात्मा गांधी ने इन दलित वर्गों के लिए आवाज़ उठाई थी और इनको संरक्षण करने के लिए सिफारिश भी किया था कि इनका जीवन जो है अच्छे से अच्छे बन सके और जो है ये अपना समाज में जीवन जो है अच्छे जी सके।
उसके पश्चात हम मंदिर प्रवेश पर निषेध। कहते हैं अनुसूचित जातियों के लोग पूजा के लिए मंदिर में प्रवेश नहीं कर सकते थे। वह ना तो धार्मिक पूजा पाठ में भाग ले सकते थे और ना ही धार्मिक ग्रंथों को पढ़ सकते थे। तो ये तो आम थी उस समय ये इन अनुसूचित जातियों के लिए। अन्य व्यवहारिक जातियों की सेवा ले सकते थे। पुरोहित, कारीगर, धोबी, डोम आदि अछूत जातियों की सेवा कर सकते थे। यानी ये सेवा सभी को करते थे, लेकिन फिर भी इनको समाज में उच्च दर्जा नहीं दिया जाता था। पके हुए खाने की अस्वीकृति थी। कहते हैं शूद्रों द्वारा बनाए गए पके पके खाने की उच्च जाति नहीं खाया करते थे। अनुसूचित जातियों के हाथ का पानी भी उच्च जातियों नहीं लिया करते थे। ये बहुत जगह आपको देखने को मिल सकता है, बहुत से फिल्म टीवी में देखो तो इस तरह से जो है अनुसूचित जातियों के साथ जो व्यवहार होता है वो जो है जर्नल ही देखने को आपको मिल सकता है। उसके पश्चात है इसके अंतर्गत लास्ट पॉइंट छेवा जो है जिसमें बताया गया है कि दूसरे पर निर्भर रहना तथा प्रतिष्ठा का सामंजस्य न होना। कहते संविधान ने अनुसूचित जातियों की जो है दृष्टता से मुक्त कर तो कर ही दिया है, लेकिन उच्च जाति पर उनकी निर्भरता को नहीं हटाया है। इस कारण प्रतिस्पर्धा और निर्भरता में आत्मसमंजस्य होता चला जा गया है। लेकिन फिर भी हमारे जो है संविधान में 341 और तीन सौ तीन सौ जो है बयालीस के रिगार्डिंग में बहुत संशोधन करके इनको हर तरह के जो है सुविधाएँ प्रदान किया गया है, जिसकी वजह से वो समाज में अपना सर उठा के रख सकते हैं। इवन कि अगर आप देखोगे, अगर हमारा इतिहास पलट के तो आप देखोगे बहुत से राष्ट्रपति जो थे वो अनुसूचित जनजाति के ही थे, और इवन कि कहते प्रधानमंत्री भी कई बने हैं जो अनुसूचित जाति के रहे हैं, और यहाँ के मुख्यमंत्री भी। तो कह सकते हो आज जो है इनकी बोलबाला हर क्षेत्र में है और हर क्षेत्र में जो है अपना ये प्रभाव दिखा रहे हैं। उसके बाद हमारा अगला पॉइंट है निर्धनता जनित समस्या, यानी कहते हैं अनुसूचित जातियों की एक लंबी अवधि तक उनको आर्थिक अधिक अधिकार नहीं दिए गए थे, इसी कारण वे गरीब रहे और दूसरे पर निर्भर हो गए। अनुसूचित जाति की गरीबी से जुड़ी हुई कुछ समस्याएँ यहाँ पर आपके समक्ष दिखाया गया है। तो पहली तो उनके थी भौतिक वंचितता, यानी अनुसूचित जातियों को जो मकान, जमीन, पशु, जवाहरात आदि नहीं दिए गए थे, ये सब वस्तुएँ उनके लिए प्रतिबंधित थी, इस कारण इनमें जो है भौतिक वंचितता थी। भूमि का अभाव, कहते हैं आवास और कृषि के लिए अनुसूचित जातियों में भूमि का सदैव अभाव अभाव होता था। वो जो है भूस्वामी द्वारा दी गई भूमि पर कृषि मजदूरी की तरह काम करते थे और इस प्रकार वो बंधुआ मजदूर के रूप में भी अपना जीवन जो है बिताते थे, यानी बंधुआ मजदूर बन जाना उस समय की आम बात थी। उसके पश्चात है शैक्षिक पिछड़ापन, कहते हैं वंचितता और सामाजिक आर्थिक निम्न दशाओं के कारण अनुसूचित जातियों के लोग स्कूल में प्रवेश नहीं कर पाते थे, यानी उनको स्कूल में जाने की इजाज़त नहीं होती थी, क्योंकि जब वो कहते सही रूप से भेदभाव करते थे तो उनको जाने में कैसे दिया जाएगा। यदि आपने महामहिम ए पी जे अब्दुल कलाम के अगर चाइल्डहुड पढ़ा होता तो उसमें साफ शब्दों में उन्होंने जो बताई है, जो कि नाइन्थ क्लास के चैप्टर में भी है, जिसमें उनको जो है भेदभाव के रूप में दिखाया भी गया था। जहाँ पर जो है अय्यर जो टीचर थे उन्होंने उनसे भेदभाव किया, लेकिन जब उनके पिता ने इस बात को समझाया तब उनको समझ में आया कि जब हम ही जाति भेदभाव बनाएँगे तो बच्चे में जाति भेदभाव कैसे आएँगे। तो जो ए पी जे अब्दुल कलाम का जो बुक था विंग्स ऑफ फायर, उसमें सारी बातों को डिस्क्रिप्शन की गई थी। तो ये बात जो है आम हो जाती है, यानी पिछड़ापन तो हर जगह था। कहते हैं ना, समझदार से समझदार लोग और पढ़े से पढ़े लोग भी इस तरह के भेदभाव से उस समय ग्रसित थे। तो कहते हैं बच्चों को स्कूल भेजना तो बहुत ही दूर की बात थी, कहते हैं उनको तो स्कूल के सामने लाना भी एक वर्जित माना जाता था। कहते हैं उसके पश्चात रोजगार और सरकारी नौकरियाँ। कहते हैं स्वतंत्रता प्राप्ति के बाद कुछ अनुसूचित जाति के लोग सरकारी नौकरी में जैसे कि सफाई कर्मी, चौकीदार और चपरासी की तरह काम करने लग गए। अब कुछ लोगों ने उच्च शिक्षा पूरी कर जो है उच्च पद भी प्राप्त कर चुके हैं। इन जातियों में अधिकांश लोग कृषि मजदूरी की तरह काम करते हैं और यहाँ पर भी उनकी पगार को लेकर शोषण ही होता है। तो इसमें कोई दो राय नहीं है। कहते हैं आज जो शोषण हर क्षेत्र में फैला हुआ है, क्योंकि आज जो है कहते हैं जनजाति तो नहीं रह गई है, लेकिन आज जो है यहाँ पर जो गरीब होते हैं उनके साथ शोषण हमेशा बनी रहती है। तो कहते हैं आज हर क्षेत्र के जो व्यक्ति हैं अपने पढ़ लिख के जो है उनका हर क्षेत्र में उसी प्रकार के दबदबा है जैसे उच्च वर्ग के लोग के हुआ करता है। उसके पश्चात हमारे समक्ष है ऋणग्रस्ता और बंधुआ मजदूर। देखिए ये बहुत बड़ी इंपॉर्टेंट बात है कि अनुसूचित जातियों की जो है बहुसंख्यक परिवार दिन में दो जून खाने का जुगाड़ भी नहीं कर पाते हैं। यानी देखा जाए तो उस समय जब भारत आज़ाद नहीं होता, आज़ादी के समय अनुसूचित जातियों के जो है बहुसंख्यक परिवार में दो वक्त का रोटी भी कहते इकट्ठा कर पाना संभव नहीं था। इस कारण अपने जीवन यापन के लिए उन्हें कर्ज लेना पड़ता था, परंतु बैंक कर्जा देता नहीं था। होता तो यह कि अनुसूचित जाति के लोग अपने नियोजक से ऊँचे ब्याज दर कर्ज लेते थे, यानी वहाँ पर जो साहूकार होते थे उससे ऊँचे दर पे जो है ये ब्याज लिया करते थे। परिणाम स्वरूप वे कर्ज में लीन हो गए और राशि के ब्याज भी नहीं चुका पाते थे, क्योंकि न तो पढ़े लिखे थे न समझदार थे, तो सभी लोग जो है उनको मूर्ख बनाया किया करते थे। तो कहते हैं दो का चार बना बना के जो है उनके सारे परिवार को जो है गुलामियों की जंजीर में जकड़ना पड़ता था। परिणाम स्वरूप ये हुआ कि उन्हें बंधुआ मजदूर की तरह कार्य करना पड़ता था और जो है बंधुआ मजदूर की स्थिति में उन्हें नाम मात्र का ही वेतन दिया जाता था और उनके साथ शोषण भी की जाती थी। तो यही बहुत बड़ी उनकी दुर्दशा थी उस समय। उसके पश्चात था स्वास्थ्य और पोषण। देखिए अनुसूचित जातियों के लोग के पास न तो उचित पेशाब घर होता था और न ही शौचालय और न ही गंदगी के निकास हेतु समूचे नाली की व्यवस्था ही होती थी। वो गली में गोबर डाल देते थे, घर का कूड़ा कचरा सड़क पर फेंक देते थे। उनके पास न तो कुआँ होता था और न ही पीने के पानी के लिए जो है हैंडपम्प होते थे।
वह जो थे अस्वास्थ्यकारी दशाओं में सदैव रहते थे। गरीबी के कारण वह कुपोषण के शिकार होते चले गए। तो देखा जाए तो उस समय जो थे कई अनुसूचित जाति के लोग जो थे कुपोषण के शिकार होते थे, क्योंकि उनको जो है दो वक्त की रोटी पाना भी संभव नहीं होता था। इवन कि साफ सुथरा अगर वातावरण देखे तो वो भी उनको प्राप्त नहीं होता था, जैसे उच्च वर्ग के लोगों को प्राप्त होता था। उसके पश्चात था अत्याचार। देखिए, कहते हैं अनुसूचित जातियों की अत्याचार भी सहना पड़ता था। उनके जानवरों एवं मकानों के अक्सर जला दिया करते थे। उन्हें बकरा या मुर्गी छीन लिया जाता था और स्त्रियों का अपमान भी किया जाता था। उन्हें पीटा जाता था, उनकी हत्या कर दी जाती थी या मार दिया जाता था। जब कभी वो अपने सामाजिक, आर्थिक, राजनीतिक, आर्थिक गुहार करते तो उन्हें दबा दिया जाता था। यानी देखा जाए तो आज के व्यवस्था जो है, जैसे अनुसूचित जाति के समय उस समय होती थी, आज के समय गरीबों के साथ होता है। कहते हैं उनकी आवाज़ कोई नहीं सुनता था, वो कहीं भी जाते थे तो उनकी आवाज़ों को दबा दी जाती थी। जैसे आज के समय में गरीब अगर कोई भी पुलिस स्टेशन पे चले जाते हैं तो उनकी आवाज़ों को दबा दी जाती है। आपने कई घटनाओं में देखा भी होगा, कई जगह बलात्कार भी हुई थी, तो अगर उन्होंने पुलिस स्टेशन में नाम दर्ज करवाने भी गए तो उनको वहाँ से मार के भगा दिया गया। जब प्रशासन की कहते हैं जब लाठी चली तो सारे अफसरों को जो है नाटकीय रूप में जो है उनको बर्खास्त कर दिया गया। तो कहते हैं ये आजकल की विडम्बना हो गई है। पुराने समय में जनजातियों के साथ ऐसा व्यवहार होता था, आज के समय गरीब लोगों के साथ ऐसा व्यवहार हो रहा है। तो ये अत्याचार की जो है कहते हैं ना, जो एक रेखा खींची हुई है वो ख़त्म होने की नाम ही नहीं ले रहा है। कहते हैं ये सिर्फ रूप बदल लेता है, लेकिन अत्याचार उसी रूप में सदैव विद्यमान हमारे समाज में रहती है। उसके पश्चात हमारे समक्ष आता है अदृश्यता अपराध अधिनियम 1955। कहते हैं भारत संविधान के सतारहवें अनुच्छेद में अदृश्यता को प्रतिबंधित कर दिया गया और इसके लिए अदृश्यता अपराध अधिनियम 1955 लागू कर दिया गया। संविधान में अदृश्यता को अपराध मान लिया गया और नौकरी पाने के के पानी का भंडार, पूजा पाठ करना, चाय की दुकान व होटल पर काम करना, रेलगाड़ी या बस में यात्रा करना, सार्वजनिक स्थानों का उपयोग करना, अस्पताल में भर्ती होना आदि क्षेत्रों में प्रवेश बंद करना अदृश्यता का क्षेत्र है। यानी इन सब चीज़ों के लिए जो है 1955 के अधिनियम में जो है सारे को गलत सिद्ध किया गया। इन सब अदृश्यता गतिविधियों पर सरकारी सजा देती है और जुर्माना भी आज करती है। अगर कोई व्यक्ति किसी को अगर गलत कहता है या उसको कहीं जाने से रोकता है तो अधिनियम 1955 के रिगार्डिंग उसको सरकार अपराधी घोषित करेगा और उसमें कई तरह के जुर्माना भी लगाया जाएगा, क्योंकि ये सरकार के द्वारा घोषित की गई अधिनियम थी जिसको आज लोगों को मानना भी चाहिए और समाज में इस तरह का भेदभाव नहीं करना चाहिए।
उसके पश्चात कहते हैं अदृश्यता अपराध संशोधन तथा जो है विविध अधिनियम उन्नीस सौ छिहत्तर में दंड का प्रावधान बढ़ा दिया गया। एक बार अपराध करने पर जो है न्यूनतम अधिकतम एक माह तथा छः माह की सजा है। न्यूनतम एवं अधिकतम जुर्माना राशि सौ रुपया से पाँच सौ रुपया हो सकती है। दूसरी बार अपराध करने पर दो सौ से पाँच सौ रुपया तक जुर्माना या छः महीने की सजा होती है। तीसरी बार उसके बाद अपराध करने पर एक वर्ष की सजा और दो सौ से दस हज़ार रुपये का भी जुर्माना की प्रावधान किया गया है। इस सब निषेधात्मक पर कार्रवाई के होते हुए भी अदृश्यता आज भी दिखाई देती है। गाँव में तो यह यथावर्त है और शहरी क्षेत्र में भी प्रचलित है। यद्यपि इसका स्वरूप मानसिक स्तर पर ही है। यानी अदृश्यता के शब्द देखें तो कई जगह भेदभाव आज के समय भी हो रहा है। कोई अनुसूचित जनजाति होते हैं या कोई भी होता है, आज स्कूल में भी इवन ले लो, अगर ईवीएस या एसटी के रिगार्डिंग किसी बच्चों का एडमिशन भी होता है तो उसमें क्या होता है, बहुत ही भेदभाव देखने को आपको मिल जाता है। तो ये विडम्बना जो है कभी ख़त्म होगा नहीं और ख़त्म होने का कभी नाम भी नहीं ले रहा, क्योंकि इंसान की जो विचार और सोचने की क्षमता है वो ख़त्म हो गया है। आज उच्च वर्ग के लोग जो है जिनकी सोच विचार जो है बिल्कुल ही बदल गई है, लेकिन फिर भी कहा जाए तो आज जो है इन जातियों के प्रति सदैव ही भेदभाव की भावना देखने को मिल ही रही है।
इसी के साथ जो है दोस्तों हमारा टॉपिक आज खत्म हो रहा है, ठीक है। अगर आपको अच्छा लगा तो लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर कीजिए। अगर पहली बार अगर आप वीडियो देख रहे हो, पहली बार मेरे चैनल पे आए हो, तो सब्सक्राइब करना आपका फ़र्ज़ बन जाता है। सब्सक्राइब करने से ये होगा कि जो भी मैं आप क्लास के रिगार्डिंग कोई भी वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन जो है समय समय पर आपको प्राप्त होता रहेगा। अगर सब्सक्राइब नहीं कीजिएगा, अगर आप दोबारा से Tripan study centre पर आने की कोशिश कीजिएगा तो वहाँ पर आप Tripan लिखिएगा तो जो है वो त्रिपस कर देगा, ठीक है। जो आप गूगल पर सर्च करेंगे वो त्रिपस कर देगा, जिसकी वजह से आप जो है मेरे वीडियो का जो है फ़ायदा नहीं उठा पाओगे। तो सोचिए मत, विचार मत कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए। आप सोचते होइएगा कि मेरे जो एग्जाम खत्म हो जाने के मेरा क्या ज़रूरत है Tripan study centre से, ठीक है, तो इसलिए सब्सक्राइब नहीं करने का सोचिएगा। लेकिन दोस्तों ऐसा नहीं है, Tripan study centre जो है बहुत हेल्पफुल है। क्यों? क्योंकि ये जो है आपके eighth class, nine, tenth, eleven, twelfth जो आर्ट्स के सब्जेक्ट को कवर करता ही है, प्लस जो है ये एन आई सी बोर्ड के जो है टेंथ प्लस टू को भी कवर करता है। साथ में बी ए जो है फर्स्ट ईयर से लेकर सिक्स सेमेस्टर तक बच्चों के लिए ये अग्रसर रहेगा आर्ट्स सब्जेक्ट में। तो सोचिए नहीं, विचार नहीं कीजिए, काफ़ी जो है Tripan study centre का फ़ायदा ही फ़ायदा है, ठीक है। अगर आप मुझे प्रोत्साहित करोगे तो आपके लिए मैं तरह तरह के वीडियो बनाऊंगा जो आपको फ़ायदा पहुंचाएगा। एग्जाम के तौर पे मैं आपको जो है पेपर भी आपको सोल्यूशन करके दिखाऊंगा जो आपके लिए फ़ायदेमंद रहेगा। अगर नहीं सब्सक्राइब कीजिएगा, मेरा मनोबल घटेगा, तो हो सकता है कि आपको फिर दोबारा मैं ना वीडियो बनाऊं और आपको फ़ायदा ना पहुंचाऊं। तो अभी भी नहीं सोचिए, मेरा जितना आप फैलाइएगा, जितने दूसरे बच्चों के साथ शेयर कीजिएगा, उतना जो है मैं आपके लिए कार्य करने में अग्रसर रहूँगा, ठीक है दोस्तों। इसे सोचिए मत, विचार मत कीजिए, अभी सब्सक्राइब कीजिए और अपने व्हाट्सएप स्टेटस पे लगाइए और दूसरे बच्चों के साथ भी शेयर कीजिए, ठीक है दोस्तों। अपना ध्यान रखना, बाय।